10th class बेटाज हम इस चेप्टर का लास्ट टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं टॉपिक का नाम है पावर ओफ दा लेंस पावर क्या चीज़ होती है अगर इसकी डेफिनिशन की बात करें तो पावर इस डिफाइंड ऐस दा रेसिप्रोकल ओफ दा फोकल लेंस अगर आप मीतर ने लेंद को मेजर करते हो तो इसका अगर हम रेसिप्रोकल ले ले लेते हैं यानि कि एक डिवाइट कर देते हैं वन से जो हमारे पास अंसर आता है उस से इसको हम बोलते हैं आम तोर पर जो हम चश्मे यूज़ करते हैं उनकी जो पावर की बात करते हैं, किसी की बोलते हैं कि पावर पॉजिटिव इतनी है, किसी की पावर नेगटिव इतनी है, तो ये पावर किस तरह से होती है, पावर और कुछ नहीं है, ये सिरफ उसका रेसिप्रोकल रहेगा, फोकल लेंद का, जो भी आप लेंस अपने गॉ क्वेक्स लेंस यूज करते हैं तो कोई कहता है कि हमारे जो जश्मिया उसका नंबर पॉजिटिव संथिंग है तो इसका मतलब उसने convex lens use किया हुए और concave lens की power negative होती है अगर कोई इंसान ये कहता है कि मेरी जिसमें का number जो है negative something है इसका मतलब वो concave lens use कर रहा है यूनेट्स की बात करते हैं तो power के यूनेट्स होते हैं उसको हम बोलते हैं diopter तो diopters है किया ऊपर से आपको दिख रहा है क्योंकि यह focal length का reciprocal है और focal length जो है वो meters में measure करनी है तो one diopter is equal to one meter inverse meter की power minus one एक्जेंपल आपको जो questions में आपको इसके साथ कुछ पेज़ रहा हूं दो तिन questions है उन में से एक question तो यही है कि define the power of a lens यह साथ में क्या है defined units of power of lens वाट इस डायोक्टर बोलोगे डायोक्टर वन डायोक्टर is the power of the lens whose focal length is of one meter अगर किसी lens की focal length one meter है तो उसकी power one diopter के बराबर होगी एक question और आगे जो मैं present करूंगा अगर आपको focal length given है two meter तो बताओ किसकी power कितनी होगी तो कोई ज्यादा complicated काम नहीं है simple सा काम है तो power आपने कैसे निकालनी है power is equal to one over two zero point five diopter ज्यादार आ, प्रиля क्पमने कोरी काम तो कंग गार logar सेमे